स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे channel science to technology में। मैं anupamvipul आपका स्वागत करता हूं आज के शो science Thursday में। और आज हम लोग एक बहुत ही महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे, यानी Scientific Testing के बारे में। तो ये पूरा आइडिया समझते हैं क्योंकि मैंने काफ़ी वीडियो बना चुका हूँ, करीब 500 के आसपास बना चुका हूँ, और काफ़ी लोगों का सवाल देख देख के लग रहा है कि कोई कुछ समझ ही नहीं पा रहा है। तो मैं कोशिश करता हूँ कि ये फंडामेंटल अंडरस्टैंडिंग आपको आ सके। पहला, science को समझते हैं। science के बारे में ये समझिए, science इंसान का बनाया हुआ नहीं है। ये कोई रिलीजन जैसा नहीं कि यहाँ वाले लोगों ने ये किताब लिखा तो ये रिलीजन बना, यहाँ वाले रिलीजन वालों ने दूसरा किताब लिखा तो दूसरा बना, वैसा नहीं है। science इंसान का खोजा गया है। यानी कि अगर आप माउंट एवरेस्ट जाते हैं तो वो पहाड़ तो वहीं था पहले भी और रहेगा हमारे जाने के बाद भी, बस उसका नाम आप दे दिए। science भी वैसा ही है। science इस ब्रह्मांड में है, रियल है, हकीकत है, लेकिन उसे नामांकन करना, उसका अंडरस्टैंडिंग करना, वो हमारे पे है। तो ये समझिए, science का कोई लिमिट नहीं होता है, लिमिट हमारा होता है। यानी कि science तो है, जैसे कि मान लीजिए एक तारा कैसे काम करता है पहले नहीं पता था, लेकिन बाद में आइंस्टाइन आके बताते हैं E equal to MC square से काम करता है, समझ में आ गया। तो वैसे science का लिमिट नहीं होता, कभी भी ऐसा नहीं होगा कि science के नहीं पता। नॉन science में आप कह सकते हैं, या कह सकते हैं कि अभी अंडरस्टूड नहीं है। जैसे कि साइंटिस्ट लोग का मेन काम यही होता है कि वो हमेशा बेसिकली ऐसा समझिए जो चीज़ क्लियर नहीं है, जिसका अंडरस्टैंडिंग नहीं है, वहीं पर काम करते हैं। उनकी जॉब वही है, उनकी रोजी रोटी वहीं से आती है। कि जैसे कि अभी जो पार्टिकल फिजिक्स पे काम कर रहे हैं वो उस पार्टिकल पे थोड़े करेंगे जिसको पहले से समझ चुके हैं। जो नहीं समझे, जिनको नहीं पता, जैसे कि हिग्स बोसॉन में जो लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर में उतने लोग रिसर्च कर रहे थे, किस लिए कर रहे थे? प्रूफ करने के लिए कि हिग्स बोसॉन है। मतलब समझ लीजिए अननोन था, उसे प्रूफ करने पे काम किया जा रहा था। science हमेशा ऐसे ही चलता है, हमें खोजना है कि वो क्या है, कहाँ है, उसका क्या पैटर्न है, क्या लॉ है, क्या रूल्स है, क्या रेगुलेशन है, ये सब हमें समझना है। और ये समझिए, एक दूसरी बात काफ़ी लोगों को समझ, science सब चीज़ नहीं बता सकता। Scientific method, जिस method का इस्तेमाल करके इंसानियत ने science बनाया है, वो method में ऐसा मैथमेटिकल ऑप्शन रखा गया है कि आप नोन और अननोन एक समय पे कर सकते हैं। इसका सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल के तौर पे कहें तो पीरियोडिक टेबल तो आप देखे ही होंगे स्कूल में। आप अगर पीरियोडिक टेबल का हिस्ट्री देखने चाहेंगे तो जिस बंदे ने पीरियोडिक टेबल का डिज़ाइन बनाया था उसमें उस टाइम उतने एलिमेंट्स नहीं थे, मतलब 100 एलिमेंट भी नहीं थे, लेकिन जो कि मैथ अच्छा था, मैथ साइंटिफिक रियलिटी अच्छी थी, तो उन्होंने गेस कर दिया कि नहीं यहाँ पे कुछ ना कुछ तो होना चाहिए। तो उसने गैप छोड़ दिया था पीरियोडिक टेबल में, वो सारे गैप धीरे धीरे भर गए। मतलब समझ लीजिए किसी ने डिज़ाइन बनाया, वो डिज़ाइन बाद में उसमें आप डिटेल फिल कर रहे हो क्योंकि वो साइंटिफिक था। साइंटिफिक चीज़ में ये आराम से हो सकता है कि अच्छा हमें ये नहीं पता क्या ये इक्वेशन अभी भी काम हो सकता है, आराम से हो सकता है। science ऐसे बनाया जाता है। इसीलिए ये बात से ना हद से कि ओ ये नहीं पता, ये नहीं पता, अरे हम लोग को ये नहीं पता कि भैया इलेक्ट्रॉन के अंदर क्या होता है, नहीं पता, तो क्या इलेक्ट्रॉन से सर्किट नहीं बना सकते या काम नहीं कर पाते या जनरेटर नहीं बना पाते। तो वही समझना ज़रूरी होता है कि science में आराम से आप नोन और अननोन दोनों एक साथ प्रोसेस कर सकते हैं।
और science के पास ऐसा क्या है जिससे हम उसे ओरिजिनल मानते हैं कि सही है, सत्य है, कैसे आप कह सकते हैं? उसका एक रिचर्ड डॉकिंस ने बहुत बेमिसाल डायलॉग मारा था, science it works bitches. तो इसका मतलब क्या होता है? मतलब ये होता है कि science ने कहा कि ये होगा, आप करो, आप उसको टेस्ट कर सकते हैं और वो प्रिडिक्ट करेगा विथ एक्यूरेसी। ये दोनों बात बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि काफ़ी लोग क्लेम करते हैं कि वो भविष्य बताते हैं। ये न्यूटन के टाइम में हुआ था, न्यूटन को लोग सीरियसली उतना नहीं ले रहे थे, मतलब जिनको पता था, लेकिन वो समझ रहे हैं एडवांस मैथमेटिक्स जिनको समझ में आ रहा है, जिन्हें अलजेब्रा समझ में आ रहा है, जिन्हें कैलकुलस समझ आ रहा है, कैलकुलस न्यूटन ने बनाया है, वो सब जिनको समझ में आ रहा है, मतलब प्रिडिक्ट किया, फाइंड किया, एल्गोरिथम बना दिया, वो लोग हैंडल कर पाए। आम आदमी कैसे सीरियस लेगा? तो उन्होंने एक प्रिडिक्शन मारा कि इस टाइम में, यानी कि इतना तारीख को, मान लीजिए सितंबर के शाम को 6:30 बजे यहाँ से एक तारा आएगा और इधर से निकल जाएगा, मतलब ये तारा का इस कोऑर्डिनेट सिस्टम पे आएगा और निकल जाएगा। अब ये दोनों बात इंपॉर्टेंट है। पहला, आपने प्रिडिक्ट किया भविष्य में होने वाला चीज़, ये पहला फ्यूचर प्रिडिक्शन। दूसरा, एक्यूरेसी दिया, मैं ये टाइम बता रहा हूँ और इस लोकेशन पे होगा। एक मार्जिन ऑफ एरर रहता है, ऐसा नहीं कि एकदम प्रिसाइज कर देंगे, लेकिन आप बोल रहे हो शाम 6 बजे और 6:30 बजे तक भी हो जाता है तो उसे सही माना जाएगा। लेकिन आप बोलते हो शाम 6 बजे और सुबह 6 बजे हो रहा है, ए भाई तुम्हारा मैथमेटिक्स गलत है। तो वही समझ रहे, एक एक्यूरेसी दी जाती है। और यहीं पे लोग उनको सीरियसली लेने लगे, क्योंकि इससे पहले तो सामान्य लोग जो रहते थे, जो मतलब कि हू लू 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 ये आएगा, एक तारा टूटेगा, उससे दुनिया तबाह हो जाएगी, वो तो कोई भी बोल देगा, उसका कोई मतलब थोड़ी है, क्योंकि एक्यूरेसी नहीं रही। इसीलिए देखिए जो लोग प्रिडिक्शन मारते हैं, भविष्य बताते हैं, वो हमेशा कभी भी एक्यूरेसी से नहीं देंगे, क्योंकि बोलने का तो कुछ भूकंप आएगा, अरे भाई हमेशा आता है, टेक्टोनिक प्लेट्स है, हमेशा एक्टिव रहता है, हमेशा भूकंप आता है, कब आएगा, कहाँ आएगा, कितना मैग्नीट्यूड का आएगा, ये बता पाएँ। और एक्यूरेसी ऐसा भी नहीं कि एकदम बोले कि 6:02 पे हुआ है तो 6:02 पे ही होना है, ऐसा जरूरी नहीं। आप 6 बजे बोलो और 6:30 बजे भी आ जाता है, लोग एक्यूरेट ही मानेंगे, या 6 बजे बोलते हो 5 बजे हो जाता है तो भी आप क्लोज इनफ माना जाएगा। लेकिन वही समझ, एक्यूरेसी देती नहीं, एकदम वेट करते हैं। वहीं से वहीं पहला आपका फिल्टर लग जाना चाहिए, एक्यूरेसी नहीं है, निकल लो। एक्यूरेसी कोई भी परफेक्ट नहीं होता, कोई भी चीज़ एकदम 0 0.000 तक एक्यूरेट नहीं होता, लेकिन 6 बजे बोल रहे हैं भैया, 6 बजे के 1-2 मिनट समझ। तो यही इसी तरीके से हम लोग को पता चला कि science एक्चुअल ट्रूथ है, हमारा बनाया हुआ नहीं, हम लोग बस उसे खोज रहे हैं। अब यहाँ पे दो चीज़ आप लोग को काफ़ी बार सुनने को मिलेगा, हाइपोथेसिस और थ्योरी। तो समझिए कि आपने लॉ जिसे हम लोग कहते हैं, लॉ का मतलब होता है वो होगा, हकीकत है, रियल है, एक्शन इक्वल्स टू रिएक्शन, ये एक लॉ है। लेकिन एक समस्या आता है, लॉ है, काम कर रहा है, सब चीज़ सही है, लेकिन कैसे कर रहा है ये काम होता है थ्योरी का एक्सप्लेन करना। अब यहीं पे तिगड़म आता है, आप थ्योरी में बस ऐसे नहीं पहुंच जाएंगे कि हमने ये थ्योरी लगाया बस टडा, ऐसे नहीं होगा। आप पहले हाइपोथेसिस से गाड़ी खोलेंगे। हाइपोथेसिस का मतलब होता है मुझे लगता है इस कारण से ये लॉ लागू हो रहा है, क्योंकि लॉ हम लोग के पास बहुत सारा है, action equal to reaction, gravity को आप एक लॉ के तौर पर बोल सकते हैं, लेकिन उस लॉ को बना क्या रहा है, वही सब तिगड़म पे आप एक हाइपोथेसिस लेके गाड़ी खोलेंगे। ठीक है, मुझे लग रहा है इस कारण से, ठीक है। अब इसके बाद आप इसको प्रूव करने का कोशिश करेंगे और ये भी कोशिश करेंगे कि इसे डिसप्रूव कैसे करें। अगर ये गलत आ जाता है, मतलब ये नंबर गलत आ जाता है तो ये लॉ गलत है या ये मेरा हाइपोथेसिस गलत है। ये समझना ज़रूरी है, science में एकदम कंपलसरी है कि आप जो भी चीज़ के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं, कोई भी हाइपोथेसिस, वो हमेशा फॉल्सिफाइबल होना चाहिए। यानी कि ये नहीं आया, मतलब आपका जैसे मान लीजिए a equals to 5 आना चाहिए और वो आ रहा है a equal to 6, यानी कि गलत हो गया। तो ये बेहद ज़रूरी है। अगर आपको कोई सीरियसली नहीं ले रहा, बहुत अच्छा चांस है कि आप ऐसा चीज़ का क्लेम मार रहे हैं जिसको कोई फॉल्सिफाई नहीं कर सकता। फॉल्सिफाई करना बहुत इंपॉर्टेंट बात है, यानी कि ये गलत हो सकता है। क्योंकि जैसे आप बोल दीजिए अगर आप 100% पक्षी का टेस्ट करेंगे तो आपको पता चलेगा कि सारों का पंख जोड़ के 1 अरब 335 पंख होते हैं। ला भैया ये कहाँ से करेंगे, कहाँ से आप ये जोड़ोगे, कहाँ से हर एक पक्षी जो इस पृथ्वी में, और मान लीजिए जोड़ने के बाद नहीं आता है नंबर, तो आप ये बोल सकते हैं कि अरे एलियन प्लेनेट को तो आपने नहीं जोड़ा। समझिए, फॉल्सिफाइबल होना चाहिए। तो कोई भी आपका हाइपोथेसिस उसमें कि मैं कहता हूँ कि सामान को अगर आप छोड़ते हो एक ग्रेविटेशनल वेल में, उस ग्रेविटेशनल वेल में गिर जाएगा। प्रूफ कैसे करना है? अगर आप सामान छोड़ दिया ग्रेविटेशनल वेल के अंदर है और वो नीचे नहीं गिर रहा है, प्रूफ हो जाएगा वैसे करने से, उसे फॉल्सिफाइबल कहेंगे। ये समझना बेहद ज़रूरी। अगर उसमें ऐसा कोई चीज़ बोल रहा है नहीं इंसान इसे कभी समझा ही नहीं सकता, भाई उसका कोई मतलब थोड़ी है, उसका कोई मतलब नहीं है। हमेशा उसमें ऐसा होना चाहिए कि वो फॉल्सिफाइबल, कि अगर ये नहीं आया तो इसका मतलब गलत है। वो पहला फर्स्ट फिल्टर वही होता है। ये समझना थोड़ा सा फजीयत वाला था कि हम लोग ऐसा क्यों चल रहे हैं कि वो डिस्प्रूव हो जाना चाहिए, लेकिन डिस्प्रूव हो जाने का मतलब ये था कि अगर मैथमेटिक्स गलत है तुरंत पता चल जाएगा। फिर आप ये समझिए कि आप टेस्टिंग करोगे, अपना समझ के टेस्टिंग करोगे, फिर उसे पीयर रिव्यू में डालोगे और उसके बाद और टेस्टिंग करेंगे, अपना समझ के टेस्टिंग करेंगे, टेस्टिंग के ऊपर टेस्टिंग की जाएगी। ये बहुत ज़रूरी है। और टेस्टिंग के बाद आपका हाइपोथेसिस, अगर सारे रिजल्ट, प्रिडिक्शन, एक्यूरेसी दोनों अच्छा आ रहा है, तब वो हाइपोथेसिस धीरे धीरे थ्योरी बनेगा। और थ्योरी कहने का मतलब, थ्योरी वर्ड का मतलब होता है प्रूवन है। अब यहाँ पे एक तिगड़म और समझना ज़रूरी है। थ्योरी लॉ जो है एब्सोल्यूट है, बोल दिए तो होगा। थ्योरी जो है वो समझाता है कि ये सब लॉ क्यों है, लेकिन थ्योरी का रेजोल्यूशन जो है, यानी कि कितना मेगापिक्सल का वो है, वो लिमिटेड होता है। हर थ्योरी का लिमिटेशन होता है। एग्जाम्पल के तौर पे न्यूटन ने ग्रेविटी को बताया, इन पे मैथमेटिक्स बनाया, प्रिडिक्ट कर दिया एक्यूरेसी के साथ, तो क्या वो परफेक्ट था? नहीं। उसके बाद आइंस्टाइन है, आइंस्टाइन एक परत और नीचे उतारे, तो क्या न्यूटन गलत है? नहीं, उनका लिमिट था, यानी कि उनके पास एक फोटोग्राफ आया 2 मेगापिक्सल का था। आइंस्टाइन आते एक काम करते हम थोड़ा और डिटेल देते हैं, हम आपको और मतलब आपके रेंज को, मतलब आपका फोटो कितना बड़ा प्रिंट कर सकते हैं और बड़ा कर देते हैं, हम 20 मेगापिक्सल कर देते हैं। तो यही समझिए हर थ्योरी का लिमिट होता है। और थ्योरी अगर कोई चीज़ बन गया तो यानी मतलब वो टेस्ट हो चुका है, यानी कि उसका प्रिडिक्शन, उसका एक्यूरेसी काफ़ी है। और कोई नई थ्योरी आती है जैसे कि ग्रेविटी के ऊपर स्पेस टाइम बेंडिंग आ जाना, इसका मतलब और प्रिसाइज कर दिया, मतलब इनका न्यूटन के टाइम में मान लिया प्रिसीजन जो है आप 10,000 साल तक आगे का प्रेडिक्शन मान सकते हैं, आइंस्टाइन के टाइम में 1-2 अरब साल तक आगे जा सकते हैं। कोई और आ जाता है मान लीजिए भविष्य में जो और गहराई में उतर के एकदम क्वांटम ग्रेविटी तक उतर जाता है, उसको भी एक्सप्लेन कर देता है, तब और हो जाएगा, 20 मेगापिक्सल से 200 मेगापिक्सल में पहुंच जाएंगे। लेकिन ये समझना जरूरी होता है, थ्योरी प्रूवन होता है, गलत वापस नहीं कर सकते। बस ये होगा कि हमारे पास बेटर औजार आ गया। तो यही समझना जरूरी है। हाइपोथेसिस का मतलब होता है कि बस कोई गेस कर रहा है, ट्राई कर रहा है। और सारी थ्योरी जो आज है वो हमें हाइपोथेसिस से शुरुआत हुए थे।
अब बात करते हैं सबसे फजीयत, सबसे बोरिंग, सबसे ज़्यादा इग्नोर करने वाला पार्ट को, टेस्टिंग को। अब टेस्टिंग ये समझिए, यही हमारे पास एक तरीका है जिससे हमें दो चीज़ पता चलता है। पहला सच है कि नहीं, यानी ट्रूथ है कि नहीं। दूसरा लिमिट। ये लिमिट भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि बोल रहा हूँ science में हमेशा हर चीज़ में एक लिमिट होता है। आप कोई भी चीज़ को जैसे मेजर करते हैं कि 2 सेंटीमीटर, क्या वो एग्जैक्टली 2 सेंटीमीटर? नहीं, कभी नहीं, लेकिन गुड इनफ है। ये बात समझना जरूरी है। science में इसलिए बोल रहा था कोई भी चीज़ इन्फिनिट प्रिसीजन नहीं देता है। तो वो अगर आप उसे आप कैलिपर से नापते हैं तब आएगा 1.9993, फिर आप उसे एटॉमिक लेजर से नापते हैं, मतलब जिसे हम लोग ग्रेविटेशनल वेव नापते हैं, तो आएगा 1.999999927। अब ये समझ रहे हैं, आप रेजोल्यूशन बढ़ाते रह सकते हैं हमेशा। तो इसीलिए लिमिट भी जानना ज़रूरी होता है, ताकि आप कुछ ऐसा ना करने लगे उस मैथमेटिक्स का इस्तेमाल करके जिसमें वो ब्रेक कर जाएगा। दोनों पता चलता है टेस्टिंग से। और इसी के जैसे मान लीजिए न्यूटन ने जब ग्रेविटी का मैथमेटिक्स निकाला था, मरकुरी का ऑर्बिट समझे में नहीं आ रहा था किसी को, भैया ये कौन नौटंकी है, तो उसके लिए कैलकुलस बनाना पड़ा। तो इसीलिए बोला ट्रूथ और लिमिट दोनों पता चलेगा एक साथ। और इसके बाद समझिए कि टेस्ट करने का तरीका भी सही होता है और गलत होता है। अगर गलत तरीके से आप टेस्ट कर रहे हैं आप लटक जाएंगे। एग्जाम्पल के तौर पे डबल ब्लाइंड टेस्ट को सबसे बेस्ट माना जाता है। ऐसे समझिए कि अगर मान लीजिए कोई दवाई है तो आप दो लोगों को पकड़ेंगे, दो पेशेंट को, उन्हें नहीं बताएंगे कि कौन सी दवाई दी जाएगी उन्हें आप बोलेंगे भैया तुम्हें दवाई दे रहे हैं, ठीक है। फिर डॉक्टर जो है उसे भी नहीं बताएंगे कि आप कौन सा दवाई, डबल ब्लाइंड यानी कि जो टेस्ट ले रहा है और जो टेस्ट में पार्टिसिपेट कर रहा है दोनों को नहीं पता, डबल ब्लाइंड। तब आप एक को प्लेसिबो दवाई देंगे यानी जिसमें कुछ नहीं है, सिर्फ शुगर रहेगा या कैल्शियम रहेगा, और दूसरे में जिसमें एक्चुअल मेडिसिन आप टेस्ट करना चाहते हैं। और ये करना ज़रूरी होता है। और कई बार प्लेसिबो इफेक्ट के चलते कई सारे बीमारी ठीक हो जाते हैं, हमारा बॉडी रिपेयर करते रहता है अपने आप को 24/7, थोड़ा सा इंकरेजमेंट मिल जाता है, टिक जाता है। तो वो सबको हटाने के लिए डबल ब्लाइंड टेस्ट करना ज़रूरी होता है, बिना उसके मेडिकेशन हम लोग बना ही नहीं सकते भरोसेमंद। तो ये बहुत अच्छा है। इसका एग्जाम्पल के तौर पर मेरे ख्याल में रिसेंटली हुआ कि हम लोग दूध का जो कंपनी से ले रहे थे, मतलब पैकेट दूध है, वो बदल दिया। अब मम्मी बोलती कि ये देखो दूसरा कंपनी का है, ये पी के बताओ टेस्ट कैसा है। हम बोले वो नहीं बताना चाहिए था, अगर हम पीते और बता लेते कि अरे कुछ दूध में बदला है क्या, तब यानी कि वो सही में टेस्ट उसका अच्छा है या बुरा जो भी है, मतलब टेस्ट डिफरेंट है। लेकिन अगर आप हमको बोल देते तब हम सोचेंगे क्या इसका टेस्ट डिफरेंट है क्या, तो यही समझिए डबल ब्लाइंड नहीं था, तो वो करना ज़रूरी होता है। डबल ब्लाइंड टेस्ट काफ़ी अच्छा माना जाता है। और ये समझिए कि जितना बार आप कर सकते हैं, आपको लगा एक बार में रिजल्ट आ गया, नहीं, अरे अभी तो गाड़ी खोली है आपकी, अभी तो आप मतलब समझिए स्टेशन का टिकट खरीदे हैं, तो ट्रेन का टिकट भी आपने खरीदे हैं, उसके बाद खूब बार कीजिए। उसके बाद उसके कंडीशंस को चेंज कीजिए कि जैसे कि आपने मेटल लिया, ठीक है, मेटल का आपने एक बार लिया, उसमें एक पत्थर मार के देखा कि वह टूटता है कि नहीं, नहीं टूटता, सब सही नहीं, अब टेम्परेचर बदल गई, आप उसको गर्म करते जाइए। आप जैसे मान लीजिए 300-400 पर है, आप पत्थर मारेंगे तो उसमें बेंट हो जाएगा, 400 पे मार रहे हैं, अब वो पत्थर परमानेंटली बेंट हो जा रहा है, अब पत्थर नहीं मतलब जो मेटल है वो परमानेंटली बन रहा है। अब इसका आप सोचेंगे क्या करते हैं, उल्टा चेंज करते हैं और वेरिएबल फैक्टर्स जब चेंज किए, अब इसे ठंडा कर रहे हैं, अब आप मारे जैसे -200 डिग्री सेल्सियस पर पत्थर मारे, चट्टान कांच की तरह टूट गया। इसीलिए समझे कि हर चीज़ को अलग अलग वैरायटी में, अलग अलग प्रेडिक्शन कैटेगरी में आप करोगे और तब सबका data कलेक्ट करोगे।
और कंडीशन चेंज करना ज़रूरी होता है। और इसके बाद आपको समझ में आएगा बाउंड्री कंडीशन स्टैब्लिश हो जाता है। जैसे कि मेटल के केस में हर मेटल क्रायोजेनिक टेम्परेचर पे नहीं काम करता, यानी कि कोई मेटल है, आप देखिए ओए होए होए ये स्टील का एलॉय बम बम है, इसमें हम एलपीजी सिलेंडर बना लेते हैं, इससे बढ़िया तो कुछ है ही नहीं। अब आप उसमें लिक्विड ऑक्सीजन डालें, स्वाहा हो जाइएगा, क्योंकि वो क्रायोजेनिक टेम्परेचर नहीं हैंडल कर सकता। और वहीं क्रायोजेनिक टेम्परेचर वाले सिलेंडर में आप सोचेंगे एलपीजी डाल देते हैं, चांसेस है कि वो करोड़ कर जाएगा। तो समझ सकते हैं कि फजीयत बहुत होता है, इसीलिए बाउंड्री कंडीशन समझना जरूरी है। जैसे कोई फाइटर जेट बनाया गया कि भैया हम मार्क 2 पे चले गए, आप सोचे हम रॉकेट लगा के मार्क 3 पे ले जाएंगे, वो नहीं चल पाएगा क्योंकि बाउंड्री कंडीशन से आगे चले गए। ये समझना बेहद ज़रूरी है। इसलिए ट्रूथ एंड लिमिट्स दोनों एक साथ पता चलता है। टेस्टिंग इसीलिए इंपॉर्टेंट है, डबल ब्लाइंड, ताकि आप खुद बेवकूफ़ ना बन जाए। अब बात करते हैं, इससे data निकलता है। टेस्टिंग से आप जो भी करते हैं data निकलता है। और ये स्कूल में अगर आपके science टीचर थोड़े से भी अच्छे होंगे तो आपके साथ करवाया गया पानी का टेम्परेचर नापने का, कि मतलब ऐसे 100 डिग्री तक गर्म करो, उसके बाद थर्मामीटर से नापते जाओ टेम्परेचर। रियल लाइफ में आपको science बुक में दिखाया गया एक थोड़ा सीधा लाइन आना चाहिए। जब भी आप रियल लाइफ में नापेंगे एक टेम्परेचर यहाँ आएगा, एक टेम्परेचर आएगा, हमें तो मतलब रेंज आता है। तो यही समझिए जितना ज़्यादा आप एक्यूरेसी के पीछे भागेंगे, जितना ज़्यादा data कलेक्ट करेंगे, आपका फजीयत बढ़ जाएगा, मेस बढ़ जाएगा, यानी कचरा ज़्यादा हो जाएगा। आप देख रहे हैं मतलब प्रिडिक्शन एक सीधा line, real life to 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 to, ये होता है, हर चीज़ में होता है। हिग्स बोसॉन में भी यही हुआ था। तो ये समझना बहुत ज़रूरी होता है। और इसीलिए मैं बार बार एक चीज़ को कह रहा हूँ, कोई भी चीज़ इन्फिनिट प्रिसीजन नहीं दे सकता कि मतलब हम बोल दिए यहीं आएगा यहीं आएगा, वैसा नहीं होता। हमेशा एक चीज़ में बैंड होता है, इसीलिए टेस्टिंग बार बार की जाती है। क्योंकि और इससे एक चीज़ मैथमेटिकल data निकलता है, जैसे हम लोग कहते हैं स्कैटर, यानी ये लाइन लगा है तो उसमें आप टेस्टिंग करेंगे, कई बार टेस्टिंग करेंगे तो आप बोलेंगे मान लीजिए इसमें 10% का स्कैटर होगा, तो उसका मतलब है कि ये लाइन से 10% नीचे 10% ऊपर, अगर उससे आगे पीछे निकल जा रहा है तब कुछ गड़बड़ है, तब घोटाला चल रहा है। तो वही समझिए, प्रिसीजन और एक्यूरेसी दोनों को समझना ज़रूरी होता है। और मैनेजमेंट जो है data को जो आप किस तरह से समझ रहे हैं, पुअर मैनेजमेंट जो है फॉल्स रिजल्ट दे सकता है। जैसे कि एक काफ़ी खतरनाक किताब है इस मामले पे, मर्चेंट ऑफ डाउट। आपको लगता है साइंटिफिक चीज़ जो है जो कि ट्रूथ होने के बावजूद भी टेस्ट कर चुके हैं, मतलब समझ रहे हैं, मल्टीपल बार टेस्ट कर चुके हैं, मल्टीपल लोग पीयर रिव्यू कर, फिर भी उसमें डाउट क्यों हो जाता है? वो वही बात है, data का जो है उसको आप डाउट कंफ्यूज कर सकते हैं कि data बहुत मेसी होता है। आम पब्लिक को थोड़ी ये देख के समझ आए, आम पब्लिक को ये दिखाए बोले भैया तुमको तो कुछ आता ही जाता ही नहीं, कोई तो बस उड़र करके देते रहो। तो वही है, data का अगर मिसहैंडलिंग किया जाए, सेम data आप एक सही साइंटिस्ट को दें, एक और सही आउटपुट देगा, वही data दूसरे को देते हैं जो हम थोड़ा सा पोपट बना देते हैं, वो आपको पोपट बना सकता है, वही data लेके आपको पोपट बना सकता है। ये इसका बहुत खतरनाक रियलिटी है कि आम पब्लिक data को नहीं उतने अच्छे से स्टडी कर पाते। और मैं श्योर भी हूँ कि आप लोगों से ज़्यादा लोगों के पास ये एक्सपीरियंस नहीं होगा कि पानी का टेम्परेचर निकालने पर अलग अलग टेम्परेचर पर आता है, क्योंकि आप लोगों को नहीं पता होगा थर्मामीटर में चेंजेस होते हैं। तो आप लोग बताइए कि कितना लोग एक्चुअली वो किए हैं 3-4 बार। तो वही समझिए, किताब में काफ़ी अच्छे से फोकस किया गया था मर्चेंट ऑफ डाउट्स में कि कैसे साइंटिफिक रियलिटी को लेकर जो हम टेस्ट किया, जो data निकाले, उसी data से आपको पोपट बना दिया गया। ये बहुत खतरनाक बात है। तो ये समझना भी बहुत ज़रूरी है कि science का भी मतलब science है सब सही है, आपको data को भी हैंडल करना पड़ेगा।
अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट बात पे, फिल्टर पे। कहाँ पे आपको कोई बहला रहा है, मतलब समझिए data से आप थोड़े बैठ के पीएचडी को पेपर को पढ़ोगे। मैं भले पेपर लिंक कर देता हूँ, कितने लोग बैठ के पढ़ेंगे, आधे लोग तो मेरा देखते भी नहीं है, मैं कितने सारे वीडियो नीचे लिंक देता हूँ, आधे लोग तो देखते भी नहीं है। तो फिल्टर आप कैसे करें? तो फिल्टर करने का सबसे पहला एक सबसे सिंपल तरीका होता है, कीप your mind open, दिमाग खुला रखें, बल्ले बल्ले, not so open that your brain falls off. ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। मैं काफ़ी लोगों को देख रहा हूँ माइक्रोवेव से फूड खराब हो जाता है। किस तरह से खराब? अच्छा, वो जानलेवा हो जाता है, हानिकारक हो जाता है। ऐसा कैसे हो रहा है? क्योंकि आप खाने को गर्म करते हैं, खाने को कई बार गर्म किया जाता है इंडक्शन से, कई बार गर्म किया जाता है गैस के ऊपर, कई बार गर्म किया जाता है प्रेशर कुकर के अंदर। ये सब का अगर एक एवरेज आप लेते हैं तो हो क्या रहा है, खाने में इंफ्रारेड पड़ रहा है। तो इंफ्रारेड का क्या मतलब होता है? फोटॉन्स है। फोटॉन्स का क्या मतलब है? फोटॉन्स की एनर्जी लेवल है। इंफ्रारेड का मतलब होता है फोटॉन्स इस एनर्जी कैटेगरी के अंदर है तो उसे हम लोग इंफ्रारेड कहेंगे। माइक्रोवेव तो उससे नीचे आता है। तो अगर फोटॉन्स जो कि हाई एनर्जी का है वो आपके फूड को तबाह नहीं कर पा रहा है तो माइक्रोवेव क्या कर लेगा? फिर दूसरा फैक्टर आता है, क्या होगा अगर हम लोग बहुत ज़्यादा माइक्रोवेव डाल, क्या ऐसा करने से नुकसान कर सकते हैं? एकदम सही। तब आप एनर्जी का कैलकुलेशन, मेरा गैस चल रहा है 4 से 5 किलोवाट का थर्मल एनर्जी वो डंप कर रहा है, माइक्रोवेव 2 किलोवाट खा रहा है, हो ही नहीं सकता कि वो डैमेज कर पाए। और अगर वो कर पाता है तो चांसेस अच्छा है कि आपका खाना जो आप गैस पे जला रहे हैं वो तो स्वाहा ही कर देगा। फिर इसका आप और ऊपर तक ले जाएं, इसको और बोला बाउंड्री कंडीशन तक पुश कीजिए। गामा रेडिएशन का इस्तेमाल किया जाता है फूड को स्टेरलाइज करने के लिए, और ये सारे खाने उन लोगों को दिया जाता है जिनका इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड है, यानी कि उनका इम्यून सिस्टम स्वाहा हो चुका है। कई केसेस में रेडिएशन थेरेपी में जैसे मान लीजिए आपका बॉडी रेडिएट किया जा रहा है, इम्यून सिस्टम क्या करेगा भाई, आप रेडिएशन दे रहे हो उसको कैंसर उड़ाने के लिए तो पूरी बॉडी ही उड़ा दे रहा है। तो उस दरमियान में आपको खाना एकदम स्टेराइल देना होगा। अगर खाना में इन्फेक्शन रहा थोड़ा सा भी, आप गए। उस हालात में गामा रेडिएशन से ट्रीटेड फूड दिया जाता है और बंदा उसी खाने को बच पाता है। अगर उसको कुछ भी और दिए वो ऊपर चला जाएगा, तो यानी कि रेडिएशन से खाना जहरीला नहीं बनता है। और जहरीला जहरीला बनाने के लिए, यानी जैसे गामा रेडिएशन नहीं पहुंचा रहा तो आम पब्लिक के इसमें नहीं हो सकता। क्या ऐसा हो सकता है कि फूड में ज़्यादा से ज़्यादा रेडिएशन? हाँ, आराम से हो सकता है। फूड को रेडियो एक्टिव बनाया जा सकता है, लेकिन उतना एनर्जी कहाँ से आएगा आपके पास बनाने के लिए? इसीलिए सर दिमाग मैंने खुला रखा, क्या ऐसा हो सकता है, आप उसको टेस्ट किए, मैथमेटिकली लगा, कॉमन सेंस लगा, और इसी में ही वो समझ में आ गया कि भैया ये तो पोपट बना रहा है। तो कई बार आपको कहूँगा दिमाग खुला रखें, ये क्या ये हो सकता है, पता नहीं, चेक करने की कोशिश करें, लेकिन दिमाग नहीं गिरने दें। और एक सबसे सिंपल फिल्टर होता है, ये बार बार सत्य साबित होता है, ये कॉमन सेंस का ये एक एकदम बहुत प्रेशियस चीज़ है। Too good to be true is probably is, मतलब अगर कोई चीज़ बोल रहा है ये सब कर देगा, हर सही से दीर्घ ही कर देगा, दीर्घ से दंसा कर देगा, आप प्यार से प्यार से कर लेना तब बताना। फ्री एनर्जी है, बिजली बेचने लगना तब बात करना, उससे 1 मिनट पहले नहीं। तुम बना के दिखाओ, नहीं नहीं नहीं, बिजली बेचो, तुम एक पावर प्लांट बनाओ, उस पावर प्लांट से बिजली बेचो, उस पैसे से प्रॉफिट बनाओ, उससे और जनरेटर बनाओ, उससे और बिजली बेचो, क्योंकि तुमको खर्चा ही क्या नहीं हो रहा, तो वो फ्यूल का खर्चा तो देना ही नहीं है, बम बम प्रॉफिट होना चाहिए। जब वो जगह पे आओगे तब हम बात करेंगे तुमसे, समझे? इसीलिए too good to be true, प्यार से। जैसा कोई बोल दिया अरे ये बैटरी है डायमंड बैटरी, जबकि मैंने कब का कवर कर चुका हूँ Atomic Battery, वो होता है हम लोग ऐसा बैटरी बनाए आ रहे हैं। इसका एक बड़ा भाई आप कह लीजिए तो वोएजर में लगाए हुए 40 साल से वो बैटरी चल रहा है। और पेस मेकर में पहले इस्तेमाल किए जाते थे, जिसे हम लोग कहते हैं मतलब रेडिएशन बैटरी के क्या होते हैं, प्लूटोनियम डाल के उसमें थर्मल बैटरीज लगाए जाते थे, जो चलता था, काम करता था। बस बात यह था कि उसका डिस्पोजेबल ठीक से नहीं हुआ तो गवर्नमेंट उसको बैन कर दी। गवर्नमेंट भी बैन की, कंपनी खुद भी हाथ हटा ली कि भैया जब सब लोग रूल्स फॉलो ही नहीं कर रहे तो भाई हम क्यों खतरा चीज़ लें। तो क्या बेटा वोल्ट एक रियल चीज़ है? हाँ, लेकिन उसे कोई पोपट बना के इससे हम मोबाइल चार्ज कर लेंगे, ये कुछ साल में दुनिया बदल देगा, कुछ साल में। और अगर कोई ऐसा बोला कि कुछ साल में ये कर रहा है, उसका हकीकत फोटो मिलना चाहिए, ग्राफ नहीं मिलना चाहिए, मतलब CGY वाला नहीं मिलना चाहिए, न्यूक्लियर डायमंड बैटरी। और डिटेल्स, मैंने आपको बोला था डिटेल्स सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। आप जैसे इस पर ध्यान देंगे, क्या ये एटॉमिक बैटरी है? हाँ। क्या ऐसा बैटरी रियल लाइफ में मिलता है? आप अली बाबा पे खरीद सकते हो। आप चाहो कि अगर कोई विदेश में कोई फ्रेंड है तो उसे बोलिए, वो आपको भेज देगा। मिलता है, ट्रिटियम का रेडियो एक्टिव बैटरी मिलता है, नॉर्मल लोग बनाते हैं उससे बहुत सारा चीज़। कई सारे केसेस में सैटेलाइट के क्लॉक सिंक्रोनाइजर को एक्टिव रखने के लिए उसका इस्तेमाल करेंगे। सोलर पैनल्स उसका कोई लेना देना नहीं, वो एकदम इंडिपेंडेंट हमेशा चलता रहेगा, मिलता है, रियल लाइफ है। क्या उसमें इतना पावर है कि आपका मोबाइल चला सके? नहीं, माइक्रोवाट्स में नापा जाता है, मिली नहीं, माइक्रोवाट्स में। ये आपका ओलेड का स्क्रीन ये नहीं चालू कर पाएगा। तो वही समझिए कि जब भी कोई कुछ ज़रूरत से ज़्यादा बता रहा है, आप ब्रेक लगाइए, ब्रेक लगाइए, वो ड्राइव हो जाएगा, इससे हम लोग लाइट स्पीड से आगे चले जाएंगे, ब्रेक। क्या वो हकीकत में बना सबसे नज़दीक है। और हमेशा हकीकत आपका सबसे बेस्ट फ्रेंड होता है। लैब में इस बैटरी ने दुनिया तबाह कर दी, लैब में इस बैटरी ने मतलब एकदम 5 रुपये में बन जाएगा, 50,000 साल चलेगा। रियल लाइफ में आते आते फुस हो जाता है। तो यही too good to be true मतलब वो झूठी होता है। EM drive हो, वॉर्प ड्राइव हो, डायमंड बैटरीज हो, मैं नीचे बना चुका हूँ सारे, ये तीनों पे बना चुका हूँ, प्लीज़ देख लीजिए। तो ये समझिए। और हमारा सबसे बड़ा कमजोरी होता है कि हम लोग ब्लाइंड ट्रस्ट, हम लोग मानना चाहते हैं कि कुछ ऐसा मैजिक हो इसलिए मान लेते हैं। और दूसरा हमारा पर्सनल बायस होता है कि यार मैं इस पर भरोसा करता हूँ। मैं खुद भी कई बार पोपट बन चुका हूँ। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर मैंने दिया था कि मैं थंडरफुट का बात पर भरोसा करता हूँ, न्यूक्लियर फिजिसिस्ट है, actual certified tested nuclear physicist है और 99% लेकिन पॉलिटिकल टॉपिक पे मैंने उनका भरोसा कर लिया क्योंकि मेरा पर्सनल बायस था, ये बंदा सही बोलता है तो इस पर मानता हूँ, वो गलत निकल गया। तो इसी तौर पे ये समझना बहुत ज़रूरी है कि आप मानना चाहते हैं ब्लाइंड ट्रस्ट के नहीं, मैं चाहता हूँ ऐसा मैजिक हो, आप मान लीजिएगा, आपके सामने दिमाग रहेगा अरे बेटा ऐसे नहीं होता है, लेकिन आप वो मतलब समझिए टॉपिक है, वो fact है, वो आपके आँख के सामने रहेगा, आप उसे इग्नोर कर देंगे, तो ये बहुत खतरनाक होता है। और ये समझिए कि अपने आप पे उतना ये मत होइए, हार्श मत होइए, क्योंकि हम लोग इंसान हैं, हम लोग गलती करते हैं, we are flawed creatures, तो ये हकीकत है। तो इसीलिए कुछ कुछ कॉमन चीज़ आपको काफ़ी अच्छे से बचा सकता है। पहला कि अपना दिमाग खुला रखें, इतना नहीं कि दिमाग गिर जाए। दूसरा, कोई भी चीज़ ज़रूरत से ज़्यादा आगे जा रहा है, ब्रेक लगा के ठीक है तुम कर लो तब हम बात करेंगे, कर लो उसके बाद हम बात करेंगे। और ब्लाइंड ट्रस्ट से बचें और पर्सनल बायस के बारे में थोड़ा सा ध्यान रखें और अपने आप पे बहुत ज़्यादा होशियारी ना करें, क्योंकि आप इंसान हैं। आइंस्टाइन गलती कर सकता है, स्टीवन हॉकिंस गलती कर सकता है, रिचर्ड डॉकिंस गलती कर सकता है, निकोला टेस्ला कर सकता है, हर कोई कर सकता है, क्योंकि वो इंसान है, मैजिक नहीं। तो ये समझना बेहद ज़रूरी है। फिल्टर हमारा एक लौता ऐसा कवच है जो हम लोग को पोपट बनने से बचा सकता है। तो सावधानी बरतें, ठंडे दिमाग से इस्तेमाल करें और आपका काफ़ी भला होगा इससे, और एटलीस्ट पोपट बचने से तो बनने से तो बच जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ ये प्रेजेंटेशन आपको अच्छा लगा हो, कुछ सीखने मिला, आपको समझ में हो। अगर ऐसा है लाइक कर दें, दोस्तों शेयर कर दें, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आए, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक 2 बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखें, क्योंकि हर कमेंट का जवाब देने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपसे दोबारा मुलाकात होगी और आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।